अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में है सो अपन 10th स्टैंडर्ड के रिजल्ट्स के बारे में बात करेंगे, इंटर सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। देन उसके बाद में TOSS का क्या अपडेट है वो भी देखेंगे। एंड देन अपने को एक बैड न्यूज़ है डिग्री, BTech और डिप्लोमा के स्टूडेंट्स के लिए, वो लोगों के फाइनल सेमेस्टर एग्ज़ाम्स की JNTU की तरफ से अपडेट आई, तो इसके बारे में भी अपन डिटेल में देखेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो लोगों को भी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव अपडेट मिल सके। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि 10th के रिजल्ट के लिए कई सारे स्टूडेंट्स वेट है, अब उन लोगों को कब आता वो ये सस्पेंस में है। कई सारे न्यूज़ में तो ये बोल रहे कि मई 20 तक आ जाएगा और कई सारे जगह ये मंथ के एंडिंग तक आ जाएगा बोल के। तो तेलंगाना गवर्नमेंट क्या करी, डिसीजन तो ले ली बट खाली अनाउंस करना है और रिजल्ट आए तो कैसा आएगा कैसा देखना ये भी डाउट है। तो क्यों बोले तो बच्चों को हॉल टिकट्स नहीं आना, तो आप लोग आपके नेम और फादर नेम के हिसाब से आप लोग आपका रिजल्ट देख ले सकते हैं। मैं जैसा भी जो दिन रिजल्ट आया ना मैं आपको कैसा लेना कैसा देखना एक सैम्पल के साथ बताऊँगा इंशाल्लाह। तो ये थी अपडेट। तो जैसा कि अब कई सारे कोविड नाइन्टीन केसेस के सेकेंड वेव बढ़ने के कारण तेलंगाना गवर्नमेंट क्या करी, 10th स्टैंडर्ड के बच्चों के एग्ज़ाम्स कैंसिल करके प्रमोट कर दिया। और एक, एक दूसरी चीज़, ये साल जो भी एग्ज़ाम फ़ी नहीं पे करे बच्चे फॉर एग्ज़ाम्पल, तो वो लोगों को भी पास कर दिए बोल के गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट आई। और देन एफ ए वन के मार्क्स बेसिस पे आप लोगों को मार्क्स दिया जाएगा। तो जैसा कि पहले क्या था, बीच में बच्चों को ये भी डाउट था कि ऑब्जेक्टिव असेसमेंट कुछ लेंगे बोल के, वैसा कुछ भी नहीं है। आपको एफ ए वन मार्क्स के हिसाब के आपको एग्ज़ाम दिए जाएंगे। जब तेलंगाना गवर्नमेंट ये चीज़ एग्ज़ाम्स कैंसिल कर रही बोल के डिसाइड करी, बस बच्चे के हो सकता है एफ ए वन के मार्क्स अच्छे नहीं होंगे या फिर उन्हें उसके मार्क्स से डिससेटिस्फाई होगा, तो उन लोगों को एग्ज़ाम्स फिर से लिखने का मौका देंगे बोल के बोले थे। मगर वो लोग अब क्या बोल रहे बोले तो कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़ने के कारण मुश्किल है वो मौका देने के लिए। तो आई थिंक आप लोगों को हर चीज़ क्लियर हो गए होंगे 10th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। फिर देन अपन टी एस इंटर के रिगार्डिंग बात करेंगे, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के। तो टी एस बोर्ड क्या करी, फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स कैंसिल कर दिए, अब सेकेंड ईयर का डिसीजन लेना है। तो तेलंगाना गवर्नमेंट जो है उसको क्या है, सी बी एस ई को फॉलो कर रही। तो तेलंगाना स्टेट क्या है, कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़ने के कारण ये लोग लॉकडाउन भी एक्सटेंड कर दिए 31 तक। तो जैसा कोविड नाइन्टीन सिचुएशन कम होएगा, नॉर्मल हो गया, तो बच्चों को एग्ज़ाम्स लेंगे बोल के सोचे थे। तो मगर अब तो देखा गया तो कोविड नाइन्टीन केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं ना, तो बहुत ही मुश्किल है कि बच्चों को एग्ज़ाम्स conduct करने के। तो 99% ये चांसेस है कि बच्चों को जो है सो एग्ज़ाम्स कैंसिल करके प्रमोट कर देंगे बोल के सोच रहे, मगर सीबीएसई को ये लोग फॉलो कर रहे। तो एज़ पर सीबीएसई देखा गया तो सीबीएसई के रिगार्डिंग भी कई सारे जगह अपडेट्स आ रहे कि बच्चों के एग्ज़ाम्स कैंसिल कर देंगे बोल के। तो सीबीएसई क्या करा था बोले तो कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़ने के कारण 10th के बच्चों को प्रमोट कर दिया था, इंटर फर्स्ट ईयर के बच्चों को प्रमोट करके सेकेंड ईयर के बच्चों को ट्वेल्थ के रोक के रखा था। तो ये लोग क्या है जून में एक बार रिव्यू मीटिंग करेंगे फर्स्ट वीक में, तो आपको कंफर्म मालूम होगा। मगर 99% लॉकडाउन और केसेस बढ़ने के कारण है ना, आप लोगों को ये गारंटी दे सकते हैं कि आप लोगों के एग्ज़ाम्स कैंसिल होने वाले हैं। और क्या है बोले तो कई सारे दूसरे जने क्या है online exams पे भी शिफ्ट हो रहे, तो नहीं बोल सकते अपन हुआ, हुआ तो ये लोग क्या है online exams भी ले ले सकते हैं। तो सीबीएसई है ना बिल्कुल सेम सेंट्रल गवर्नमेंट सीबीएसई को फॉलो कर रही है। अगर सीबीएसई अपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को क्या है प्रमोट कर दिए तो यहाँ पे भी स्टेट गवर्नमेंट वाले तेलंगाना वाले आँख मूंद के ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को प्रमोट कर देंगे। और रही बात फर्स्ट ईयर की, आप लोगों को ऑलरेडी प्रमोट कर दिया, इंशाल्लाह आप लोगों को मेमोस आ जाएंगे। अगर आप वो मार्क्स से खुश नहीं है तो आपको और एक, एक बार लिखने का मौका दिया जाएगा। और देन दूसरी बात क्या है बोले तो जो सेकेंड ईयर में बच्चे उन लोगों के अगर बैकलॉग से उन लोगों को क्या है मिनिमम मार्क्स से पास करके प्रमोट कर दिए, ये चीज़ आपको ऑलरेडी मालूम है, फिर भी एक बार बोल दे रहा हूँ जो बच्चों को नहीं मालूम है, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को इंटर के लिए सीबीएसई जो डिसीजन लेंगी, टीएस गवर्नमेंट भी वही डिसीजन लेंगी, तो इंशाल्लाह आपको क्या है थोड़ा सा सब्र करना है, अपने को जून की फर्स्ट वीक तक मालूम हो जाएगा। तो जब तक आप अपना प्रिपरेशन जारी रखिए, एमसेट का प्रिपरेशन करिए, टाइम वेस्ट मत करिए। अब रिगार्डिंग TOSS की बात करेंगे, TOSS में क्या है बोले तो कई सारे यूट्यूब चैनल्स पे ये बता दे रहे कि बच्चों को पास कर दिए, प्रमोट कर दिए, मगर जब आप ऑफिशियल वेबसाइट्स खोले तो रेड कलर में उसको ये बता रहा कि अपडेट तेलंगाना गवर्नमेंट क्या है TOSS एसएससी इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम्स ये लोग जुलाई में लेंगे बोल के बता रहा। और जो examination fee with fine without fine जो भी पे करना है अभी तक आप नहीं पे करें तो कर ले सकते बोल के भी बता रहा। तो अपन इसके रिगार्डिंग मैं कुछ भी गारंटी नहीं दे सकता हूँ, मगर एनएसयूआई मेंबर जो है सो वेंकट बालामुरु सर कल चल्लापल्ली जेल से रिलीज़ हुए, तो उन्होंने बच्चों के लिए फ़ाइट कर रहे हैं। तो मैं इतना ही बोल सकता हूँ आप लोगों के लिए, आप लोग जाइए उनसे कांटेक्ट करिए, वो लोग सपोर्ट करने के लिए रेडी है। कुछ भी करके कैसा भी करके लिंक निकाल के आप लोग कांटेक्ट करिए। तो कांटेक्ट करके ये बात रखिए, जब तक अगर आप ये बात गवर्नमेंट के सामने नहीं रखे आप लोगों को कोई कुछ भी हेल्प करने वाला नहीं है। और ये मिथ में नहीं रहे कि दूसरा ना कर रहा हूँ बोल के बैठे तो ये काम नहीं होता। ओके, फिर देन एक बहुत ही बैड न्यूज़ है जो diploma degree BTech और अपने डिग्री स्टूडेंट्स के लिए सेमेस्टर एग्ज़ाम्स के। क्यों बोले तो ये लोग एग्ज़ाम्स लेने वाले हैं बोल के एक ईनाडु न्यूज़पेपर आर्टिकल में अपडेट आया और वे टू न्यूज़ में भी आया। JNTU वाला क्या करा बोले तो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम्स लेंगे बोल के डिसीजन लिया और जो है सो फोर्टीन जून से एग्ज़ाम्स लेंगे बोल के बोला। तो ये है सो एग्ज़ाम है ना, उन्हें ऑनलाइन मोड में लेंगे बोल के सोचा। तो अब ये चीज़ अब JNTU का अपडेट है ना सर, ये diploma degree को कैसा रिलेट होता बोले तो जो BTech degree diploma है ना, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर फॉलो करते। तो कोई भी एक यूनिवर्सिटी एक डिसीजन ले ली ना, तो ये ऑल यूनिवर्सिटीज़ क्या करते, ये डिसीजन को फॉलो करते। तो अब देखना ये है कि हो सकता आपको भी ये चीज़ इम्प्लीमेंट हो जाए। तो अब अपने यहाँ पे क्या है मसला बोले तो JNTU हैदराबाद की तरफ से अपडेट आई, जो भी ऑल द यूनिवर्सिटीज़ एफिलिएटेड जो भी है कॉलेज से ऑटोनोमस हुए JNTU के, तो वो लोग क्या है बोले तो जून फोर्टीन से एग्ज़ाम्स लेंगे और एग्ज़ाम्स फ्रॉम होम लेंगे बोल के बोले। क्यों बोले तो कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़ने के कारण ऑफलाइन एग्ज़ाम्स लेना रिस्क है। तो डेली तीन घंटे का एग्ज़ाम रहेगा, कैसा रहेगा बोले तो वेबकैम में रहेगा, मतलब वेबकैम में आपको वन टू वन प्रेजेंट करके आपकी ऑडियो और आपकी वीडियो देखते हुए आपका एग्ज़ाम लिए जाएगा। और एग्ज़ाम है सो फोर्टीन जून से लेके आपको नाइनटीन जून तक रहेगा। तो स्टूडेंट्स को क्या है फेस कैम कर लेते हुए जे लिखना है एग्ज़ाम, तो आप लोगों को ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। online exams बोले तो फिर भी JNTU ऑफलाइन रहने दो ऑनलाइन रहने दो, एग्ज़ाम्स के मामले में थोड़ा स्ट्रिक्ट है, तो आप लोग क्या है प्रिपरेशन अच्छा करिए। तो ये है सो JNTU final year students के लिए अपडेट है जो कि फोर टू सेम के। अभी तो दूसरे सेमेस्टर्स के एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग अपडेट नहीं आई, जैसा भी मैं अपडेट आएगा मैं आपको अपडेट दूंगा। तो ये क्या है बोले तो ऑल यूनिवर्सिटीज़ वाले क्या कर रहे थे पहले, एग्ज़ाम्स सितंबर में होने वाले, सॉरी एग्ज़ाम्स रिसेंटली होने वाले थे, मगर क्या है बोले तो केसेस बढ़ने के कारण ये लोग पोस्टपोन करे थे। तो हो सकता है आप लोगों को ऑफिशियल JNTU सर्कल है, सर्कुलर है ना, मे बी आपको वन वीक में आ जाएगा कि एग्ज़ाम्स कैसा conduct करेंगे, कैसा क्या है गाइडलाइंस रहेगा। तो आई थिंक आप लोगों को ईच एंड एवरीथिंग क्लियर हो गई होंगी। और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छी दिखी तो लाइक करिए, कुछ भी डाउट है तो कमेंट करिए। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।